हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आप सभी के ही इस यूट्यूब चैनल Kalam Ko Salaam में। आज हम लोग बात करेंगे class 10th के लिए इंग्लिश में जो सप्लीमेंट्री है, जो दूसरा हिस्सा है The Inventor Who Kept His Promise, उसको हम पढ़ेंगे, जिसको जेम्स रसेल लोवेल जी ने लिखा हुआ है। इसके बारे में हम पढ़ेंगे, इसकी समरी को पढ़ेंगे। एक वीडियो हमने अपलोड की हुई है जिसमें इसके short answer, true false, multiple choice question और हमने इसकी स्टोरी को भी बताया हुआ है, सुनाया हुआ है। तो आज हम इसकी समरी को करेंगे। देखिए, देखते हैं आज कितनी पढ़ी जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। आई होप आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। When you want to read at night, when जब, यू तुम, वांट में चाहते हो, रीड पढ़ना, एट नाइट जब तुम रात में पढ़ना चाहते हो, यू सिंपली प्रेस तुम सिंपली आसानी से प्रेस दबा देते हो, अ स्विच एक button, and the and the electric lamp और बिजली का जो बल्ब है, गिव्स यू लाइट तुम्हें प्रकाश देता है। मतलब क्या हुआ, जब आप लोग रात में पढ़ते हो तब आप एक बटन दबा देते हो और आपको लाइट मिल जाती है, आपको प्रकाश मिल जाता है। डू यू नो, क्या आप जानते हो, हु इन्वेंटेड, हु का मतलब किसने, जिसने, इन्वेंटेड आविष्कार किया, द इलेक्ट्रिक बल्ब बिजली के बल्ब का। क्या तुम जानते हो बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया? ही वॉज एन अमेरिकन, वह एक अमेरिकन था, नेम्ड थॉमस एल्वा एडिसन, उसका नाम थॉमस एल्वा एडिसन था। तो इन लाइनों में बताया गया है कि जब आप रात में पढ़ते हो तो आप आसानी से एक बटन दबा देते हो और बिजली का बल्ब आपको लाइट देता है। क्या आप जानते हो किस ब-, इस बल्ब को किसने बनाया? उस, वह एक अमेरिकन था, उसका नाम थॉमस एल्वा एडिसन था। राइट, आगे चलते हैं। Even in his childhood, childhood बचपन को बोलते हैं, बाल्यावस्था को बोलते हैं। बचपन में Edison loved to do experiments, loved पसंद करता था, प्रेम करता था, टू डू एक्सपेरिमेंट्स, एक्सपेरिमेंट प्रयोग करना, यानी कि प्रयोग करना उसे बहुत पसंद था बचपन में। He was fond of asking question, fond of का मतलब शौकीन, वह सवाल पूछने का शौकीन था। And he was never satisfied, और वह कभी, सेटिस्फाइड का मतलब संतुष्ट होना, कभी संतुष्ट नहीं होता था, टिल ही गॉट, जब तक कि उसे द राइट आंसर, जब तक कि उसको सही उत्तर ना पता चल जाए। There are many stories about his childhood and here are few of them. There are many stories, बहुत सारी कहानी है, अबाउट हिज चाइल्डहुड, उसके बचपन की, एंड और here are few of them, और उनमें से कुछ यहाँ है। अब इन लाइनों में बताया गया कि बाल्यावस्था में वो प्रयोग करना, उसको एक्सपेरिमेंट करना बहुत अच्छा लगता था, सवाल पूछने का शौकीन था। जब तक उसके जब तक उसको सही उत्तर नहीं मिल जाता था वह सवाल पूछता रहता था, वह संतुष्ट नहीं होता था। बहुत सारी कहानियाँ हैं उसके बचपन की, उनमें से कुछ यहाँ पर दी गई है।
आगे चलते हैं। One day when young Edison was at school, one day एक दिन, when young Edison जब जवान एडिसन वॉज एट स्कूल अपने स्कूल में था। The teacher was telling the children, अध्यापक बच्चों को बता रही थी ए स्टोरी एक कहानी अबाउट द बर्ड्स पक्षियों के बारे में। यानी कि जब एडिसन जब, जब यंग एडिसन जब जवान एडिसन स्कूल में था तब अध्यापक स्कूल में बच्चों को पक्षियों के बारे में एक कहानी बता रही थी। ही गोट अप वह खड़ा हुआ एंड आस्क्ड द टीचर और उसने madam why can't man fly like a bird, madam या अध्यापिका जी इंसान पक्षी की तरह क्यों नहीं उड़ सकता। आगे देखिए, because man has no wings, क्योंकि इंसान के पंख नहीं होते। विंग्स का मतलब पंख, इंसान के पंख नहीं होते। रिप्लाइड द टीचर, अध्यापिका ने उत्तर दिया। यानी कि एक दिन जब जो, जो जवान एडिसन तो स्कूल में था तब अध्यापिका बच्चों को पक्षियों के बारे में बता रही थी। उस वो खड़ा हुआ और उसने टीचर से पूछा कि मैडम इंसान पक्षियों की तरह क्यों नहीं उड़ सकता, और मैडम ने रिप्लाई किया कि पक्षी इंसान के पक्षियों की तरह पंख नहीं होते, कि इंसान के पंख नहीं होते। The young boy thought for a moment, जवान लड़के ने कुछ देर के लिए सोचा, फॉर अ मोमेंट कुछ देर के लिए, एंड आस्क्ड हर अगेन और दोबारा पूछा, but kites have no wings, लेकिन पतंग के तो पंख नहीं होते, एंड स्टिल फिर भी we can sleep, we can fly, माफ़ कीजिएगा, we can fly them in the sky, पर बट फिर भी हम उसको आकाश में उड़ता हुआ देख सकते हैं। यानी कि मैडम कह मैडम को बोलते कि मैडम पतंग को तो पंख भी नहीं है पर फिर भी हम उसको आकाश में उड़ता हुआ देख सकते हैं। All the other boys laughed and the teacher lost her patience, सभी जो दूसरे बच्चे वो हंसने लगे और अध्यापिका ने अपना धैर्य खो दिया। यानी कि जब एडिसन ने मैडम को कहा कि पतंग के तो पंख भी नहीं होते बट फिर भी हम उसको आकाश में उड़ता हुआ देख सकते हैं, तो जो सारे दूसरे लड़के थे वो हंसने लगे, इसलिए जो टी और जो टीचर थी उन्होंने अपना धैर्य खो दिया। पेशेंस का मतलब धैर्य। शी थॉट, उन्होंने सोचा, the boy was stupid and naughty. Stupid मूर्ख को बोलते हैं, नोटी शरारती को बोलते हैं, कि लड़का मूर्ख और शरारती है। And she asked his parents to take him out of the school, और उन्होंने उसके माता पिता को माता पिता को उस उसे स्कूल से ले जाने के लिए कहा। यानी कि जब मैडम एक तरह से गुस्सा आ गया मैडम को, उन्होंने अपना धैर्य खो दिया। उन्होंने सोचा लड़का बहुत शरारती है, मूर्ख है, इसलिए उसने उनके माता पिता को कहा कि आप इसको यहाँ स्कूल से ले जाइए। His parents took him home, उसके माता पिता उसको घर ले आए। बट they knew that, लेकिन वे जानते थे, that he was not a stupid boy, कि वह एक मूर्ख लड़का नहीं है, नहीं था। He was just eight years old when his when this happened, वह मात्र आठ साल का था जब यह हुआ। एक बार फिर से देख लीजिए, सारे दूसरे लड़के हंसने लगे जब तो मैडम ने अपना पेशेंस खो दिया, अपना धैर्य खो दिया। उन्होंने सोचा कि लड़का मूर्ख और शरारती है। उन्होंने उसके माता पिता को उसे स्कूल से ले जाने के लिए कहा। उसके माता पिता स्कूल से ले आए, लेकिन वे जानते थे कि उनका बेटा, उनका बच्चा शरारती नहीं है, मूर्ख नहीं था। जब एडिसन मात्र आठ साल का था तब यह घटना हुई।
राइट दोस्तों, तो आज हम इसको इतना ही रखते हैं। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। कोई डाउट्स हो तो आप मुझे ज़रूर लिखिएगा। तो आने वाली वीडियो में मिलता हूँ। Thank you.